Hi guys, welcome to Snow Rise Academy, it's Sanket Kumar. और आज हम जो पिछली वीडियो में हमारे कुछ चैप्टर्स के क्वेश्चंस रह गए थे, आज हम और नए चैप्टर्स के क्वेश्चंस करेंगे, क्लास नाइन्थ के मैथ्स के क्वेश्चंस। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम आज करने वाले हैं क्लास नाइन्थ के मैथ्स के क्वेश्चंस। तो ये हमने चैप्टर्स जो लिए हैं वो है triangles, Heron's formula, statistics यानी त्रिभुज, हीरोन का सूत्र और सांख्यिकी। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लेते हैं चैप्टर नंबर सेवन से। तो इसमें यह है कि आपको दिया हुआ एक ट्रायंगल दिया हुआ है ए बी सी, जिसमें आपका ए बी बी सी के बराबर है और एंगल बी सेवेंटी डिग्री है। यानी आपको एक त्रिभुज है ए बी सी और इस त्रिभुज के अंदर आपकी ए बी जो साइड है वो बी सी के बराबर है और उसके अंदर जो कोण है वो सत्तर डिग्री यानी एंगल बी सेवेंटी डिग्री है। तो ए निकालना है। तो आपको क्या करना है, सिंपली आप एक एंगल बना, I mean एक ट्रायंगल बनाओ, एक त्रिभुज बनाओ, इसका नाम दे दो ए बी सी। अभी ये कह रहा है ए बी बी सी के बराबर है, यानी ये ए बी इस बी सी के बराबर है और आपको एंगल बी दे रखा है सेवेंटी डिग्री। तो जब हमने जब एक साइड दूसरे साइड के बराबर होती है तो जो उस पर एंगल बनते हैं इसके द्वारा वो भी आपस में इक्वल होते हैं। तो ये दोनों एंगल भी आपस में इक्वल हो जाएंगे, एंगल ए और एंगल सी इक्वल हो जाएंगे, क्योंकि ए बी साइड और बी सी साइड आपस में इक्वल है। तो मान लेते हैं ए एंगल ए एक्स है, एंगल सी भी एक्स है। तो आप प्रॉपर्टी लगाओ तो sum of all angles of a triangle is equal to one eighty degree. तो x plus x plus seventy degree is equal to one eighty degree. तो टू एक्स एक सौ अस्सी में से आप सत्तर माइनस करोगे आपके पास आ जाएगा एक सौ दस, और इसको फिर टू से डिवाइड करोगे तो आपके पास आ जाएगा सिंपली फिफ्टी फाइव डिग्री। तो fifty five option C is the right. तो अब हम अगला चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें बोला है कि if for two triangles, if two angles and the included side of one triangle are equal to equal to two angles and the included side of another angle, then the concurrency rule is. यानी आपको दो त्रिभुज दिए हुए हैं और उसके अंदर एक त्रिभुज के दो कोण और जो सम्मिलित भुजा दूसरे त्रिभुज के दो कोणों और सम्मिलित भुजा के बराबर हो। इसका मतलब ये है कि आपके पास दो ट्रायंगल इस तरीके से दो त्रिभुज दे रखे हैं।
इन दो ट्रायंगल के अंदर आपको इसका जो एक एंगल है और इसका एक एंगल है, इसको ए बी सी मान लो और इसको पी क्यू आर मान लो। तो एंगल बी आपका एंगल क्यू के बराबर है और कोई दूसरा एंगल मान लेते हैं एंगल ए आपका एंगल पी के बराबर है। और इसमें से किसी एक, कोई एक साइड इस ट्रायंगल की मान लेते हैं बी सी बराबर है क्यू आर के। तो बताइए कि कॉन्ग्रुएंसी का कौन सा रूल लगेगा, यानी कि जो सर्वगासमता का जो नियम है ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंसी का, वो कौन सा लगेगा। तो आपके पास कौन सा दे रखा है, एंगल, एक एंगल और एक साइड। तो आपके पास एंगल साइड एंगल यानी एंगल साइड एंगल आप लगाओगे। सिंपल क्वेश्चन है। अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ए बी सी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, यानी ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु त्रिभुज यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल का मतलब होता है कि इसकी जो दो साइडें होती है वो आपस में इक्वल होती है। इसके अंदर एल्टीट्यूड्स हैं, यानी कि इसके अंदर जो शीर्ष लंब हैं बी ई और सी एफ वो बनाए जाते हैं ए सी और बी सी साइड पर, यानी हम मान लेते हैं इसको ए बी सी। तो बी ई जो शीर्ष लंब है यानी एल्टीट्यूड है वो बनाया जाता है किस पर, ए सी साइड पर, यानी इस वाली भुजा पर बनाया जाता है। तो ये हो जाएगा आपका बी ई। और सी एफ जो है ये वाला शीर्ष लंब, ये वाला एल्टीट्यूड ए बी भुजा पर बनाया जाता है। कैसे देखेंगे, बी ई सी एफ, इसके बाद पहले ए सी आ रहा है, ए बी आ रहा है, जहां पे रिस्पेक्टिवली यानी क्रमशः दिया हो, यानी कर्म के अनुसार, तो बी ई का कर्म के अनुसार ए सी है, सी एफ के कर्म के अनुसार ए बी है। तो ये दोनों आपके बी ई शीर्ष लंब है ए सी भुजा पर, यानी बी ई एल्टीट्यूड है ए सी पर, सी एफ आपका शीर्ष लंब है ए बी पर, यानी सी एफ आपका एल्टीट्यूड है ए बी साइड पर। तो जब दो इक्वल साइड पर आप शीर्ष लंब यानी दो इक्वल एल्टीट्यूड बनाते हो तो आपके वो दोनों एल्टीट्यूड आपस में इक्वल हो जाते हैं, यानी बी ई आपका सी एफ के बराबर हो जाते हैं। जब दो भुजाओं पर आप, अ, शीर्ष लंब गिराते हो, शीर्ष लंब बनाते हो, तो वो शीर्ष लंब भी आपस में इक्वल हो जाती है, यानी दो बराबर भुजाओं पर जब आप शीर्ष लंब बनाते हो तो वो भुजाएं भी दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगी।
अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें है A B C D B C दो आइसोसेलेस ट्रायंगल है और सेम बेस पर है, यानी जो आधार है, बेस है, वो सेम है, यानी बी सी को मान लेते हैं आधार, ये बेस है और इस आधार पर हमारे दो त्रिभुज बन रहे हैं। और कौन से हैं वो त्रिभुज? समद्विबाहु त्रिभुज यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल है। तो एक आपका हो जाएगा ए बी सी और एक आपका हो जाएगा डी बी सी। ये आपके पास दो समद्विबाहु त्रिभुज हैं। तो इसका मतलब ए बी साइड है वो ए सी के बराबर है और ये जो बी डी साइड है वो डी सी के बराबर है। तो आपको इस ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा सही होगा, A B D, A C D, A B D, A C D, A B D, A C D या नन ऑफ the above. तो इसमें आप देखोगे कि सब में common A B D, A C D है, ए बी डी इसमें भी है, ए सी डी भी, ए बी डी और ए सी डी है। तो आप ट्रायंगल ले लीजिए ए, एक मैं अलग कलर से इसको ट्रायंगल को ड्रॉ करता हूँ। तो आप ले लीजिए यहाँ से ए बी और ये ले लीजिए डी, इस तरीके से एक बेस बना लीजिए, ए बी डी आपका आ जाएगा। इसी तरीके से आप ए सी डी बनाइए, तो ए सी डी को भी मैं अलग ट्रायंगल एक अलग कलर से लेता हूँ। तो ये हो जाएगा आपके पास ए, ये रहा आपका सी पर जाइए और ये हो गया डी। तो ए सी डी आपके पास ये वाला एंगल, ये वाला ट्रायंगल हो गया। तो आपके पास दो त्रिभुज आ गई, ए सी डी आपको हरे कलर से दिख रहा होगा, हरे रंग से, और ए बी डी आपको नीले रंग से दिख रहा होगा। तो आप अब इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करते हैं। तो पहले लेते हैं हम आपका ए बी डी, तो ए बी डी लेते हैं हम, इसको उसी कलर से लिखते हैं। तो लिख दीजिए आप triangle A B D and अब दूसरा लेना है आपको ट्रायंगल ए सी डी, तो ए सी डी लेते हैं हम ट्रायंगल ए सी डी। अब ए बी के अंदर और ए सी डी के अंदर क्या क्या कॉमन है, तो सबसे पहले आपकी जो ए डी है और ए डी है ये तो आपकी कॉमन हो गई। ए डी ए डी दोनों के अंदर ये चीज़ है वो कॉमन आ रही है, इसलिए हमने ए डी ए डी पहले लिख दीजिए। अब और कौन सी दो चीज़ बराबर होएगी, ये जो ए बी साइड है और यहाँ पर ए सी जो साइड है वो इन दोनों का क्या है, इक्वल है, क्योंकि हमने देखा था ए बी सी और B D C isosceles triangle है, ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसके अंदर ए बी और ए सी इक्वल है, तो आपका ए बी बराबर हो जाएगा ए सी के, क्योंकि ये इक्वल साइड हैं, इक्वल भुजा हैं समद्विबाहु त्रिभुज के।
समद्विबाहु त्रिभुज के यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल के। इसी प्रकार अगर आप ए सी डी ट्रायंगल के अंदर देखोगे तो आपका जो ए सी है भुजा, सॉरी जो आपकी बी डी भुजा है वो डी सी के बराबर है, यानी बी डी आपकी डी सी के बराबर है सेम रीजन से। तो आपके एक दो तीन प्रॉपर्टी हो गई हमारे को, अ, मिल गई किसी भी दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने के लिए, यानी दो त्रिभुज को अगर हमें बराबर एक जैसा प्रूफ करना होता है तो उसके लिए हमारे पास तीन शर्तें चाहिए होती है। तो हमारे पास ये तीन प्रॉपर्टीज हो गई कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने के लिए। तो ए बी डी आपका कॉन्ग्रुएंट है ट्रायंगल ए सी डी के, तो साइड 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 प्रॉपर्टी से, तो इससे हम ये लिख सकते हैं कि आपका एंगल ए बी डी, ये वाला एंगल, इसको मैं एक अलग रंग से दर्शाता हूँ, वायलेट एकदम डार्क ब्लू से, तो ये ए बी डी ये वाला एंगल और आपका ए सी डी एंगल आपस में इक्वल हो सकता है। तो ए बी डी आपका एंगल ए सी डी के इक्वल हो जाएगा बाय सी पी सी टी, यानी corresponding parts of congruent triangle, यानी जब दो त्रिभुज आपस में बराबर हम उसको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर देते हैं तो उसकी जो, अ, अब दूसरे जो हिस्से होते हैं वो भी आपस में इक्वल होते हैं, यानी आपका option A is the right answer. तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन के अंदर ये कह रहा है कि एक आपको ट्रायंगल दिया हुआ है, तो आप एक ट्रायंगल बना लीजिए। ट्रायंगल आपको दे रखा है पी क्यू आर, यानी एक त्रिभुज है पी क्यू आर। इस त्रिभुज के अंदर जो एंगल आर है, यानी ये वाला एंगल है वो बड़ा है एंगल क्यू से, यानी आपको एंगल आर बड़ा है एंगल क्यू से, यानी अगर ये मान लेते हैं ये 70 है तो ये कुछ 65 होगा। तो जिस तरफ जिसका एंगल बड़ा होता है उसकी साइड छोटी हो जाती है, तो पी आर आपकी छोटी हो जाएगी, यानी पी आर आपकी छोटी हो जाएगी, और जिस तरफ एंगल उससे कम बनता है वो वाली साइड, वो वाली भुजा उससे बड़ी हो जाती है, तो पी क्यू आपकी बड़ी वाली साइड हो जाएगी, यानी आपकी जो पी क्यू है बड़ी हो जाएगी, या फिर हम इसे P Q is greater than P R लिख सकते हैं। तो angle C is, option C is the right answer. तो हमेशा ध्यान रखिए आपके पास जो भी ट्रायंगल दिया हुआ है तो जिस भुजा पर आपका जो कोण है वो बड़ा बनता है तो उस भुजा की जो, अ, लेंथ होती है वो छोटी हो जाती है, यानी लंबाई छोटी हो जाती है, और उसके सामने कोई भी कोण बनता है और वो कोण उससे छोटा है तो उसकी भुजा बड़ी हो जाती है।
तो हमारे पास ये अगला क्वेश्चन है, आपको दे रखा है इसमें एक त्रिभुज की दो भुजाओं की लंबाई आपको पाँच सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर दे रखी है, तो त्रिभुज की तीसरी भुजा की लंबाई क्या नहीं हो सकती। यानी आपको दो, आपको एक ट्रायंगल दे रखा है और ट्रायंगल के अंदर आपको दो साइड्स दे रखी है, तो ये बताना है कि तीसरी साइड इन दिए गए विकल्प, इन दिने दिए गए नीचे ऑप्शनों में से कौन सी नहीं हो सकती है। तो हमेशा ट्रायंगल की साइड फाइंड आउट करने का एक सिंपल तरीका है, आप बड़ी वाली साइड को किसी भी साइड से माइनस करें, अगर उसका आंसर आपकी किसी भी साइड से ज़्यादा आता है तो इसका मतलब वो साइड नहीं हो सकती। जैसे कि हम बड़ी वाली साइड लेते हैं पाँच सेंटीमीटर, ये हमारी बड़ी भुजा है, इसको आप माइनस करें थ्री पॉइंट फोर से, तो फाइव ये हो गया थ्री पॉइंट फोर, आप माइनस करिए तो आपके पास कितना आ जाएगा एक दशमलव छः यानी वन पॉइंट सिक्स। तो वन पॉइंट सिक्स फाइव से तो छोटी है लेकिन वन पॉइंट फाइव से बड़ी है, तो हम तीन दशमलव चार किसी ट्रायंगल की, यानी आपके पास ए बी सी होगी, इसकी पाँच हो सकती है, इसकी आपकी वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हो सकती है, लेकिन इसकी थ्री पॉइंट फोर सेंटीमीटर नहीं होगी, क्योंकि जब हमने इसको बड़ी वाली भुजा को, बड़ी साइड को आपके तीसरे जो भी गिवन साइड हमें दे रखी थी विकल्प में से, उसमें से जब माइनस करा तो हमने देखा कि उसका जो आंसर है वो किसी भी भुजा के माइनस करने पर उसका आंसर किसी भी बड़ी, किसी भी भुजा से बड़ा ना हो। तो यहाँ पर बड़ा आ रहा है, यानी वन पॉइंट फाइव से आपका वन पॉइंट सिक्स बड़ा है, यानी वन पॉइंट सिक्स आपका वन पॉइंट फाइव से बड़ा है, इसलिए थ्री पॉइंट फोर भुजा वो नहीं हो सकती है, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अब हम थ्री पॉइंट सिक्स भी चेक कर लेते हैं, तो आप फाइव में से थ्री पॉइंट सिक्स को माइनस करिए तो आपके पास आ जाएगा एक दशमलव चार, वन पॉइंट फोर। तो वन पॉइंट फोर वन पॉइंट फाइव से छोटा है, यानी ये हो सकता है, ये भुजा हम यूज कर सकते हैं ट्रायंगल को बनाने के लिए। अब आप इसको थ्री पॉइंट एट से माइनस करें तो आपका पास आ जाएगा टू, ये हो जाएगा वन, एक दशमलव दो, यानी वन पॉइंट टू सेंटीमीटर की लाइन, यानी वन पॉइंट टू सेंटीमीटर की जो भी लाइन है हम ट्रायंगल यानी त्रिभुज को बनाने में यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से आप फाइव को फोर पॉइंट वन से माइनस करें तो आपके पास आ जाएगा सिंपली जीरो पॉइंट नाइन यानी जीरो दशमलव नौ। इस भुजा का भी, इस सेंटीमीटर, इस पैमाने की भुजा को भी हम प्रयोग कर सकते हैं किसी भी त्रिभुज को बनाने के लिए। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अब यहाँ से आपके चैप्टर ट्वेल्व के क्वेश्चंस स्टार्ट हो गए हैं, यानी बेसिकली कह लीजिए कि आपके जो हीरोन्स फॉर्मूला है वहाँ उसके हीरोन्स के सूत्र के जो क्वेश्चंस हैं वो स्टार्ट हो गए हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि आपको पैरामीटर दे रखा है एक इक्विलेटरल ट्रायंगल का, यानी आपको पैरामीटर को हम डोनेट कर देते हैं एस से, वो आपको दे रखा है एक सौ अस्सी यानी two S, sorry two S से एस होता है आपका सेमी पेरीमीटर, यानी कि जो पैरामीटर का मतलब हो गया आपका परिमाप। इक्विलेटरल ट्रायंगल है आपका समबाहु त्रिभुज। तो किसी समबाहु त्रिभुज का जो परिमाप है वो 180 सेंटीमीटर है। तो बताइए उस त्रिभुज का क्षेत्रफल यानी एरिया कितना होगा। तो ये आपको एक ट्रायंगल दे रखा है, ये समबाहु त्रिभुज यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो इसका एरिया बताना है। तो आपको ये पता है कि जो पैरामीटर परिमाप होता है वो सभी भुजाओं का सम होता है, यानी सभी साइड का सम होता है। तो पैरामीटर को हम P लिख सकते हैं या 2s लिख सकते हैं, तो वो कितना हो जाएगा आपका 180 हो जाएगा। अब इसके बाद आपको ये पता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल यानी समबाहु त्रिभुज की जो सारी साइड होती है आपस में इक्वल होती है। तो इसको A मान लीजिए, इसको A मान लीजिए, इसको भी A मान लीजिए। तो आपके पास a plus a plus a किसके बराबर हो जाएगा 180, ये हो जाएगा थ्री ए वन एट्टी। एक सौ अस्सी में से तीन को डिवाइड करो तो आपके पास आ जाएगा साठ डिग्री, यानी आई मीन सिक्सटी सेंटीमीटर। तो हर एक भुजा आपके पास साठ साठ सेंटीमीटर की आ रही है। तो बताइए इसका एरिया कितना होगा। तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल जब भी आपको निकालना हो तो सिंपली आप under root three by four A side square का फॉर्मूला लगाइए, इससे निकाल सकते हैं अंडर रूट थ्री बाय फोर। तो साइड है आपकी छः साठ, तो सिक्सटी का स्क्वायर आप इसको सॉल्व करेंगे तो अंडर रूट थ्री बाय फोर ये हो जाएगा सिक्सटी इंटू सिक्सटी, तो आपके पास आ जाएगा, ये आ जाएगा eighteen hundred divide by two under root three, तो ये हो जाएगा नौ सौ under root three centimetre square. क्षेत्रफल की जो इकाई यानी क्षेत्रफल एरिया की जो यूनिट होती है वो हमेशा स्क्वायर की होती है। तो 900 अंडर रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर यानी 900 अंडर रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर आ रही है। तो option B is the right answer. अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में दे रखा है एक एरिया है ट्रायंगल का जिसमें हमें दो साइड दे रखी है 18 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर रिस्पेक्टिवली, यानी क्रम के अनुसार, और उसका पैरामीटर इतना है। यानी आपको किसी त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो निकालना है और उस त्रिभुज की आपको साइड दे रखी है कितनी, एक है आपको 18 सेंटीमीटर दे रखी है और एक आपको 10 सेंटीमीटर दे रखी है और इसका आपको पैरामीटर दे रखा है। तो सबसे पहले हमें तीसरी साइड निकालनी पड़ेगी। तो पैरामीटर आपको क्या होता है, सम ऑफ ऑल साइड, यानी 10 प्लस 18 प्लस इस तीसरी साइड को सी मान लीजिए, सी हो गया। पैरामीटर कितना हो गया आपका 42, ये इसको ऐड करिए 8, 28 प्लस सी, तो 42 में से आपका 28 गएंगे जाएंगे तो आपके कितने जाएंगे 4, ये हो गया 14 सेंटीमीटर।
अब हमें इसका क्या निकालना है, एरिया निकालना है। तो हम हीरोन्स का सूत्र लगाएंगे जो कहता है area of triangle is equal to में under root of S, S minus A, S minus B, S minus C. तो एस यहाँ पर है सेमी परमी, सेमी परमीमीटर यानी परिमाप का आधा हमें निकालना है, यानी अर्ध भाग है वो परिमाप का। तो एस निकालने के लिए आपका फॉर्मूला है two S is equal to आपके पास पैरामीटर जो भी है आपका कितना था, बयालीस था, तो पैरामीटर को आधा कर दीजिए तो आपके पास इक्कीस सेंटीमीटर आ जाएगा। तो आप फॉर्मूला लगाइए यहाँ पर इक्कीस, इक्कीस में से आपके दस माइनस करो, फिर इक्कीस में से आप अट्ठारह माइनस करो और आपकी तीसरी साइड आई थी चौदह, यहाँ पे करो सॉल्व। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका इक्कीस, अब इक्कीस में से दस गया आपके पास आ जाएगा ग्यारह, इक्कीस में से अट्ठारह करेंगे जाएंगे तो आ जाएंगे तीन, फिर इक्कीस में से आप चौदह माइनस करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, बेसिकली आ जाएगा आपके पास सात। तो अब इसको अंडर रूट में से निकालते हैं, ट्वेंटी वन को खोल दीजिए, थ्री इंटू में सेवन, इलेवन इंटू थ्री इंटू में सेवन, तो ये दोनों जोड़े मिल रहे हैं कपल कपल, इसको बाहर ले लेते हैं तो इक्कीस अंदर रह जाएगा इलेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो twenty one under root of eleven centimetre square आपका कौन सा राइट आंसर है, तो ये है आपका option D is the right answer. अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इधर दे रखा है आपको साइड दे रखी है किसी ट्रायंगल की और वो रेशियोज में है, यानी कि आपको एक त्रिभुज दे रखा है और त्रिभुज की जो भुजाएं हैं आपको उनका अनुपात दे रखा है और साथ में आपको इस ट्रायंगल का पैरामीटर यानी इसका परिमाप दे रखा है। तो बताइए इसका एरिया यानी क्षेत्रफल क्या होगा। तो आपको जितनी भी साइड हैं, भुजाएं हैं, ये आपको रेशोज में अनुपात में दे रखे हैं, तो आप इसको ले लीजिए ट्वेल्व एक्स, इसको ले लीजिए सेवनटीन एक्स, इसको ले लीजिए ट्वेंटी फाइव एक्स, यानी सब में आपको एक्स एक्स से आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए सिंपली। तो अब आप इस सबको ऐड करिए, twelve x plus seventeen x plus में ट्वेंटी फाइव एक्स, तो सभी साइड सभी भुजाओं का जो सम होता है, जोड़ होता है, वो पैरामीटर यानी परिमाप के बराबर होता है और परिमाप आपको पाँच सौ चालीस सेंटीमीटर ये दिया हुआ है। सबको आप ऐड कर दीजिए तो कितना हो जाएगा आपके पास, ये नाइन, ये टू, ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स, ये हो जाएगा पाँच सौ चालीस, ये हो जाएगा आपके पास फोर, ये हो जाएगा वन, ये फोर टू फोर या फिफ्टी फोर एक्स, यानी आपके पास एक्स आ रहा है दस, एक्स की वैल्यू, एक्स का मान आपको दस सेंटीमीटर दिया हुआ है।
अब आप क्या करेंगे कि आपको इन सब में इसकी वैल्यू को मल्टीप्लाई करें, तो 12 को x से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास कितना, ओ 12 को 10 से मल्टीप्लाई करोगे, 10 x है, x की वैल्यू 10 निकली है तो 120 सेंटीमीटर। इसको 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, 170 सेंटीमीटर। इसको आप 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा 250 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, हीरोन्स का फॉर्मूला लगा देना है सिंपली तरीके से। तो हीरोन्स का फॉर्मूला निकालने के लिए आपको चाहिए अंडर रूट, ये हो गया area of triangle, under root में S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। अब एस निकालना है, आपको पैरामीटर दे रखा है, यानी इसका आधा कर दो, यानी 540 को 2 से डिवाइड करोगे तो आपके पास एस निकल जाएगा, तो ये आ जाएगा आपके पास 270 सेंटीमीटर। तो एस की जगह पे 270 लिखिए। 270 में से आप ए, यानी आपकी ये पहली साइड है, कितनी है आपकी पहली साइड, 120 है। फिर आप 270 में से आपको 170 माइनस करना है, इसी तरह से आपको 270 में से 250 माइनस करना है। तो आप 270 यहाँ पे रखिए, तो 270 में से 120 माइनस करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, ये हो गया 150, ये कितना हो गया 100 और ये कितना हो गया 20। अब इसको और सॉल्व करते हैं हम, ये आपके पास हो जाएगा three into nine into ten, ये हो जाएगा आपका three into five into ten. हम इसको बेसिकली जो इसके जो, अ, गुणनफल में इसको तोड़ रहे हैं, यानी इसका जो एलसीएम है वो ले रहे हैं, और ये 100 को लिख सकते हो 10 गुणा इंटू 10 गुणा, यानी 10 इंटू 10, और 20 को लिख सकते हैं आप 10 इंटू 2। तो जितने भी जोड़े बन रहे हैं बाहर निकालिए आप, 10 और 10, ये आ गया 10, इसमें से ये 10 और ये 10 आपका आ गया 10, और किसी का जोड़ा बन रहा है 3 और 3 का जोड़ा बन रहा है, और किसी का जोड़ा बन रहा है आपका, तो यहाँ पर आप देखोगे और जोड़ा आप निकाल सकते हो। यहाँ पे आप बच गया 9, तो 9 को लिख सकते हो 3 इंटू थ्री, और 5 को लिख सकते हो 2 इंटू फाइव को 5 ही लिख सकते हो, और 10 है आपका, 10 को लिख सकते हो 2 इंटू फाइव, और ये हो गया 2। अब बनाते हैं 3 और 3, ये एक और 3 बाहर चला गया, 5 और 5 ये बाहर चले गए, और इसमें से 2 और 2 बाहर चले गए, तो ये कितना हो गया, ये हो गया 3 3 9, ठीक है, और ये 1 2, ये हो गया 10, तो ये हो गया 1 2 3 स्क्वायर सेंटीमीटर, यानी option C is the right answer.
अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें दे रखा है आपको एरिया दे रखा है एक इक्विलेटरल ट्रायंगल का और इसका पैरामीटर निकालना है, यानी एक समबाहु त्रिभुज का हमें क्षेत्रफल ले रखा है। तो आपको पता है कि समबाहु त्रिभुज का जो सूत्र है वो क्या होता है, area of triangle, area of triangle of area of equilateral triangle, यानी समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है आपका under root three by four into में साइड का स्क्वायर। आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल दे रखा है कितना, सिक्सटीन अंडर रूट थ्री, तो आप इसकी वैल्यू यहाँ पे रख दीजिए, सेम एज इट इज आ जाएगा, इसको ऐसे उतर जाएगा अंडर रूट थ्री बाय फोर और ये साइड का स्क्वायर। अंडर रूट थ्री से अंडर रूट थ्री जाएगा, इसको आप सॉल्व करोगे तो sixteen into four is equal to में ए स्क्वायर, तो इसको लिख सकते हो फोर इंटू फोर और फोर को लिख सकते हो टू इंटू टी, और इधर वाला स्क्वायर इधर अंडर रूट में जाएगा, तो आप अंडर रूट में से बाहर निकल जाइए तो फोर और इसमें निकला टू, तो ये आया आपका एट। ये है आपका then the perimeter of the triangle. तो एक साइड आ गई, यानी एक समबाहु त्रिभुज, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसकी एक साइड आ गई आठ। तो सभी साइड समबाहु त्रिभुज की बराबर होती है, यानी सारी साइड इक्विलेटरल ट्रायंगल के बराबर होती है। तो ये भी आठ सेंटीमीटर, ये भी आठ सेंटीमीटर, ये भी आठ सेंटीमीटर। तो पैरामीटर कितना होता है, सम ऑफ ऑल साइड, तीनों को ऐड करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, चौबीस सेंटीमीटर, यानी option B is the right answer. अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें है the sides of a triangle are 35 centimetre, 54 centimetre, 61 centimetre respectively, the length of its longest altitude. तो इस क्वेश्चन में ये दे रखा है कि आपको एक त्रिभुज है, त्रिभुज की आपको साइड दे रखी है अलग अलग, एक की साइड आपको दे रखी है 35 सेंटीमीटर, एक की चौवन सेंटीमीटर और एक की आपको दे रखी है 61 सेंटीमीटर, इस तरीके से आपको दे रखी है। तो बताइए कि अगर आप इस पर कोई भी लंब गिराते हैं, यानी यहाँ पर आप किसी भी प्रकार का मानते हैं इस पे लंब गिराते हैं, तो जब आप लंब गिराते हैं तो इसकी जो हाइट होगी क्या होगी, यानी आप सबसे बड़ा वाला जो इस पे जो शीर्ष लंब गिराते हैं तो इसकी हाइट क्या होगी, इसको मैं नाम देता हूँ ए बी सी। तो आपको इस डी की हाइट निकालनी है। तो आप कैसे निकालोगे, तो आप के पास हीरोन्स फार्मूला लगाने की काफ़ी आवश्यकता लग जाएगी। तो आप एस निकाल लीजिए, टू एस होता है आपका, सभी साइड को आपको क्या करना है, ऐड कर देना है। तो सभी साइड को हम ऐड करते हैं तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नौ पाँच तीन आठ, फिर हो जाएगा वन, ये हो जाएगा दस, एक आठ नौ, नौ छः हो जाएगा पंद्रह सेंटीमीटर। और यहाँ पे एस है तो एस यहाँ पर डिवाइडेड में चला जाएगा, इधर जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका 75 सेंटीमीटर। तो एस तो निकल कर आ गया हमारे पास कितना, 75 सेंटीमीटर। अब हम लगाते हैं इसमें हीरोन्स फार्मूला यानी हीरोन का सूत्र, जो कि कहता है under root of S, S minus A, S minus B, S minus C, ये कहता है। तो लगाते हैं तो ये होता है आपके पास पिचहत्तर, पिचहत्तर में से आप 35 माइनस करें, पिचहत्तर में से आप चौवन माइनस करें, फिर पिचहत्तर में से आप इकसठ माइनस करें। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे, तो मैंने पहले ही इसको सॉल्व करके रखा हुआ है, तो ये कुछ आ जाएगा eight eight two zero zero, इस तरीके से आ जाएगा। और जब आप इस, सॉरी एक और जीरो आएगा, तो जब आप इसको निकालोगे तो आपका निकल कर आएगा four two zero under root of five centimetre square. आप इसको खुद से सॉल्व कर सकते हैं अकेले में कहीं पर भी, जब आपको टाइम मिले तो आपको आइडिया तो मिल गया होगा कि इसको सॉल्व कैसे करते हैं। तो ये तो हो गया एरिया ऑफ ट्रायंगल हमारा निकल कर आ गया है। अब हमें निकालना है लेंथ। तो ये जो एरिया निकला है इस पूरे ट्रायंगल का निकला है, आपको एल्टीट्यूड निकालना है। तो यानी इस सबसे बड़ा वाला जो लॉन्गेस्ट एल्टीट्यूड जब आप किसी साइड पे गिराओगे तो क्या होगा, तो आपको पता होगा कि जब सबसे ब-, छोटी वाली साइड यानी किसी भी ट्रायंगल पे आप जो जिसकी साइड सबसे छोटी होती है, अगर आप उस पे एल्टीट्यूड गिराते हो तो यहाँ से आपको, अ, बहुत बड़ी साइड है, ये बड़ी साइड है, तो यहाँ से आते आते साइड को ज़्यादा टाइम लगेगा, यानी ये ज़्यादा दूरी तय करेगी। तो अगर ये ज़्यादा दूरी तय करेगी तो इसमें से सबसे ही बड़ा, अ, लंब होगा, यानी ये जो एल्टीट्यूड जो शीर्ष लंब होगा वो बड़ा होगा। अगर मान लेते हैं कि हम ये, ये ट्रायंगल लेते हैं और इसको सबसे बड़ी वाली साइड बना देते हैं और इसको छोटी साइड बना देते हैं, तब यहाँ पर अगर आप लंब गिराओगे, ठीक है, मान लेते हैं ये काफ़ी बड़ी है फैली और ये छोटा है, तो अगर आप इस पर लंब गिराओगे तो ये तो आपका बहुत ही जल्दी पहुंच जाएगा। लेकिन आपके पास एक, अ, बेस आपका छोटा है और ये बहुत बड़ी बड़ी है, तो यहाँ से आने में बहुत टाइम लगेगा, बहुत दूरी होएगा, तो इसकी जो लेंथ होगी वो बहुत ज़्यादा होगी। अगर इसकी लेंथ के इस वाले ट्रायंगल की लेंथ कंपैरिजन करें और इस वाले ट्रायंगल की लेंथ को, अ, एल्टीट्यूड को कंपैरिजन करें तो इसकी जो, अ, एल्टीट्यूड होगी, जो शीर्ष लंब होगा वो ज़्यादा होगा। इसीलिए जो हमने, अ, लॉन्गेस्ट एल्टीट्यूड यानी जो लंब गिराया है, ये डी सी, ये जो गिराया है वो सबसे छोटी वाली साइड पर गिराया है, क्योंकि ये यहाँ से जब गिरते हुए जाए तो ये ज़्यादा दूरी तय करे तो इसकी जो लंबाई होगी वो अपने आप ही सबसे बड़ी हो जाएगी।
तो ये जब लंब गिराते हैं तो यहाँ पर एक 90 डिग्री का निर्माण होता है। हमेशा याद रखिए, किसी भी ट्रायंगल पे, किसी भी त्रिभुज में आप जब शीर्ष लंब गिराते हैं तो वहाँ पर एक 90 डिग्री का कोण बनता है बेस पर, तो यहाँ पर आपका 90 डिग्री का एंगल बनेगा। तो ये जो ट्रायंगल अब इस तरीके की ज्योमेट्री आ गई, इस तरीके की आपको देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर आप फॉर्मूला लगा सकते हो area of right angle triangle. तो ये क्या होता है, one by two base into height, यानी, आ, वन बाई टू आधार इंटू में लंब, जो भी है आपको दिया हुआ। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल है, तो इसका ट्रायंगल हमने एरिया का जो भी है निकाल रखा है 420 इंटू अंडर रूट फाइव निकाल रखा है, वन बाई टू बेस आपका 35 है और ये आपकी हाइट है। जब आप सॉल्व करोगे तो आपको सॉल्व कर कर आ जाएगा h is equal to में 24 अंडर रूट ऑफ 5 सेंटीमीटर, यानी option C is the right answer. आप सॉल्व करोगे तो आपके पास इतना आ जाएगा। तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। एक आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल है जिसका एरिया 8 सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो आपको यहाँ पर एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज दिया हुआ है और इसका जो एरिया है, क्षेत्रफल है, वो 8 सेंटीमीटर का दिया हुआ है। तो यानी कि एक ऐसा ट्रायंगल है जिसमें कि आपकी जो एक जगह पर 90 डिग्री का कोण बन रहा है, यानी राइट एंगल ट्रायंगल प्रॉपर्टी ये फुलफिल हुई, यानी समकोण त्रिभुज बना। अब दूसरी प्रॉपर्टी ये कह रहा है एक आइसोसेलेस ट्रायंगल, यानी कोई सी भी दो साइड बराबर हो। हम ये सबसे बड़ी वाली साइड है हाइपोटेनियस, यानी कर्ण है, कर्ण तो सबसे बड़ी वाली साइड होती है ट्रायंगल को, इसको तो हम दूसरी साइड के बराबर नहीं कर सकते क्योंकि पूरे ट्रायंगल, पूरे त्रिभुज में सबसे बड़ी कर्ण ही होती है। तो बचा आपके पास आधार और लंब, यानी बेस और परपेंडिकुलर, इसको हम बराबर बराबर कर सकते हैं। तो ये दोनों साइड, ये दोनों जो भुजाएं हैं वो बराबर बराबर हो जाएगी। अब आपको दे रखा है कि इसका जो एरिया है, क्षेत्रफल है, वो 8 सेंटीमीटर का स्क्वायर है, तो इसको x मान लें, ये भी x ही हो जाएगा। तो आपको पता है area of right angle triangle कितना होता है, one by two base into height, यानी वन बाई टू आधार इंटू में लंब। तो बेस आपका x है, हाइट भी आपके पास x है, और एरिया ऑफ ट्रायंगल आपको 8 दे रखा है, तो आप इसको इधर ले जाइए तो 16 हो जाएगा, ये एक्स स्क्वायर। अब अंडर रूट में से निकालेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, आई मीन 16 को, तो आपके पास आ जाएगा प्लस माइनस फोर। तो भुजा है, साइड है, माइनस में तो होती नहीं है, तो इसकी वैल्यू हम प्लस में लेंगे। याद रखिए जब भी आप अंडर रूट में से कोई भी वैल्यू निकाल रहे हो तो आंसर आपका जो उत्तर आएगा वो प्लस और माइनस में आएगा।
क्योंकि त्रिभुज कोई भी ट्रायंगल की साइड आपकी नेगेटिव नहीं होती, इसलिए हम पॉजिटिव में ले रहे हैं। अब आपको निकालना है लेंथ ऑफ इस हाइपोटेनियस। आपको पता है ये भी चार है, ये भी चार है और ये राइट एंगल ट्रायंगल है, यानी एक समकोण त्रिभुज है। आपको दो भुजाएं पता चल गई है, अब तीसरी भुजाएं प्राप्त करनी है तो कौन सी थ्योरम लगाओगे? पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे, पाइथागोरस का सिद्धांत लगाओगे, जो क्या कहता है, कर्ण का स्क्वायर, यानी ये हाइपर, ये जो हाइपोटेनियस है, कर्ण का स्क्वायर इज इक्वल टू में आधार का स्क्वायर यानी बेस का स्क्वायर प्लस में लंब का स्क्वायर यानी परपेंडिकुलर का स्क्वायर। एच को इस साइड ले जाइए तो 16 प्लस 16 कितना आ जाएगा, अंडर रूट 32 सेंटीमीटर। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन लोगे? Option A is the right answer. अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहां से अब आपके statistics यानी कि संख्यांकिकी का जो क्वेश्चंस है, जो प्रश्नावली है, वो शुरू होती है। तो हम उससे और भी ज़्यादा मज़ेदार तरीके से करते हैं। आप आई होप कि आपको बहुत मज़ा आ रहा होगा सॉल्व करने में। तो पहला क्वेश्चन यहाँ से है, वैसे क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। The ratio of sum of observation and the total number of observation is called, यानी प्रेक्षणों के योग और प्रेक्षणों की कुल संख्या के अनुपात को कहते क्या हैं। यानी सपोज करते हैं कि आपको संख्या दे रखी है एक दो तीन चार पाँच, इस तरीके की संख्या दे रखी है जो आपने निकाली है किसी भी चीज़ को देख के। सपोज करते हैं कि आपके पास एक कोई ट्रेन थी, एक ट्रेन की पटरी, और इससे से रेलगाड़ी जा रही थी। तो आपने देखा कि एक सेकंड में दो रेलगाड़ी गई, फिर पाँच मिनट बाद पाँच गई, फिर दस मिनट बाद दस गई, फिर पंद्रह मिनट बाद पाँच गई, फिर दो मिनट बाद फिर तीन गई। इस तरीके से आपने ऑब्जर्वेशन करे हैं। तो इसे हम कहते हैं परीक्षणों, यानी आपने परीक्षण वगैरह करे हैं, परीक्षण वगैरह करे हैं, तो उसके आपके ऑब्जर्वेशंस आए हैं। तो इन सबको जब हम सम करते हैं और इसको हम विभाजित कर देते हैं, भाग करते हैं, यानी डिवाइड करते हैं इसके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कि ये कितने हमने निकाले हैं, कितनी इनकी काउंटिंग करके डिवाइड करते हैं, एक दो तीन चार पाँच। तो इस तरीके के जो एक मेथड आता है, एक जो ये प्रोसेस है, जो एक फॉर्मूला बनकर आता है, यानी हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो इसको हम कहते हैं मीन। दैट्स मीन मतलब वाला नहीं, मीन मतलब औसत, दैट्स योर मीन. अगला क्वेश्चन हम करते हैं the median of the data. आपको कोई डाटा दे रखा है तो इसका मीडियन निकालना है, यानी इसकी माध्यिका निकालनी है। तो मीडियन निकालने से पहले आपको जो भी क्वेश्चन है सबसे पहले उसे आप असेंडिंग ऑर्डर में निकालिए। आप यानी आरोही और विरोही क्रम पढ़ा होगा, तो आप इसको जो बढ़ते क्रम है उसमें रखिए। तो सबसे पहले चार, फिर छः, आठ, नौ, ग्यारह, यानी क्वेश्चन में ऑलरेडी पहले से ही आपको बढ़ते हुए क्रम में यानी असेंडिंग ऑर्डर में दिया हुआ है। तो आपको निकालना है इसका मीडियन, तो आप इसको काउंट करें, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो आपके पास जब आपने काउंटिंग करी तो आपके पास जो एन था यानी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, यानी जो काउंटिंग थी आपकी, वो निकली ऑड, क्योंकि आपके जो नंबर्स हैं वो एक, दो, तीन, चार, पाँच हैं। तो आपके पास जब फॉर्मूला लगाओगे तो आपके पास निकलेगा एन प्लस एक divided by two T term. तो यहाँ पर एन है आपका पाँच है, रख दीजिए, प्लस वन टू एथ, ये हो जाएगा आपका सिक्स बाई टू, यानी आपका आ जाएगा ये थर्ड टर्म। थर्ड आंसर नहीं है, यानी तीसरा कर्म है। जो भी आपके पास डाटा है, जो भी आपके संख्या है, जो भी आपके आंकड़ा है, उस आंकड़ों में वो तीसरी संख्या है। तो यहाँ से चुनिए पहली, दूसरी, तीसरी, तो ये जो एट है ये आपकी मीडियन हो जाएगी, यानी option B is the right answer. अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। एक यहाँ पे डाटा दे रखे हैं, आंकड़े दे रखे हैं, यहाँ पर आपको माध्यिका निकालनी है यानी मीडियन निकालना है, और आपको डाटा इस, इस तरीके से दिया हुआ है। तो मैंने बताया था सबसे पहले आप आंकड़ों को बढ़ते क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर में रखिए। तो सबसे छोटा कौन है? दो, आप इसको काट दीजिए, जो जो लिखते जा रहे हैं काटते जा रहे हैं। फिर इसके बाद और कोई छोटा है या फिर अगर दो ही रिपीट आ रहा है तो उसे भी लिख देते हैं। दो के बाद कौन सा छोटा है आपके पास? पाँच है, तो पाँच लिख दिए। अब आप देखिए पाँच और कहीं तो नहीं है, नहीं है। फिर इसके बाद और छोटा कौन सा है? सात, सात लिख दीजिए। सात और कहीं तो नहीं है, है ये रहा। आप देखिए आठ, आठ देखो, आठ को पकड़ो कहीं भाग ना जाए, ये रहा आठ। और देखो आठ तो नहीं है कहीं, ये रहा एक और आठ। आठ के बाद आता है नौ, नौ तो नहीं दिख रहा, दस, दस है इसमें, दस और तो नहीं है, ये रहा दस। अब देखिए दस के बाद ग्यारह आएगा, बारह आएगा, देखिए तो ग्यारह नहीं है, बारह नहीं है, तेरह नहीं है, चौदह है, चौदह लिख दीजिए। चौदह और कहीं तो नहीं है, नहीं है। चौदह के बाद आता है आपका पंद्रह, पंद्रह लिख दीजिए, और कहीं तो पंद्रह नहीं है, पंद्रह नहीं है। सोलह, सोलह भी नहीं है। सत्रह, हाँ सत्रह है, सत्रह भाई साहब कैसे छूट सकते हैं। फिर है अट्ठारह, अट्ठारह भी है, लिख दीजिए बिना सोचे समझे। अट्ठारह के बाद उन्नीस, उन्नीस, अरे भाई उन्नीस है क्या? अरे भाई नहीं है उन्नीस। उन्नीस के बाद बीस, बीस भी नहीं है, इक्कीस, इक्कीस भी नहीं है, बाईस, अरे बाईस भी एब्सेंट है, तेईस, तेईस नहीं है, चौबीस, चौबीस है। ये बंदा क्लास में डेली आता है, चौबीस रोल नंबर वाला। चौबीस के बाद पच्चीस, पच्चीस भी नहीं है, छब्बीस, छब्बीस नहीं है, सत्ताईस, सत्ताईस भाई साहब है।
सत्ताईस के बाद अट्ठाईस, अट्ठाईस है। देख लीजिए सारे कट गए हैं ना, हाँ जी सारे कट चुके हैं। नहीं, एक सबसे बड़े वाले भाई साहब तो रह गए हमारे अड़तालीस, बाकी सारे कट चुके हैं। हाँ, अब ये हो गए आपके बढ़ते क्रम में, असेंडिंग ऑर्डर में। एक बार आप चेक कर लीजिए खुद से, दो पाँच सात सात आठ आठ दस दस चौदह पंद्रह सत्रह अट्ठारह चौबीस सत्ताईस अट्ठाईस अड़तालीस। एक गाना याद हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात, वो माधुरी दीक्षित वाला समथिंग, तेरा कहूँ समथिंग ऐसा गाना। तो अब हम क्या करते हैं, इनकी काउंटिंग करते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। यानी अब हमारे पास जो काउंटिंग मिली है वो मिली है हमें ई वन। अब यहाँ पे जब फॉर्मूला जो सूत्र लगेगा वो लगेगा n by two th term और n plus two plus one, ये इसके साथ नहीं है, अलग से है। तो कितने हैं एन आपके, एन है आपका सोलह, तो सोलह by two th and sixteen by two th, तो आपका हो जाएगा एट्थ और ये हो जाएगा आठ प्लस एक नाइन्थ। तो इस ये जो आंकड़ा है उसमें से आठवां और नौवां टर्म आपका मीडियन होगा। तो वो आंकड़े जो आपको क्वेश्चन में दिए हुए थे वो नहीं देखने, जो आपने असेंडिंग ऑर्डर में करे हैं, जो आपने बढ़ते क्रम में करे हैं वहां देखने हैं। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो एक तो भाई साहब आ गए हमारे पास दस और दूसरा है आपका चौदह। तो एक तो आपका निकला दस और एक चौदह, तो दस लिख लीजिए और एक है चौदह। अब आपको क्या करना है, ये दो अलग अलग निकल गए लेकिन ऑप्शन में तो एक ही दे रहा है, तो आप दोनों को ऐड कर लीजिए, इसका मीन निकाल लेते हैं। तो ये आपके पास हो गया चार, ये हो गया दो और ये हो गया दो, तो ये ऑप्शन आया आपका बारह। तो इसमें से सी आपका राइट आंसर। जब इस तरीके के आपके ऑप्शन के हिसाब से आपको थोड़ी चाल बदल लेनी है, यहाँ पर आपको मीडियन यानी अगर माध्यिका देखी जाए इस आंकड़ों की तो सही तौर पे दस है और चौदह है, लेकिन ऑप्शन में तो हम देख रहे हैं कि दस और चौदह इकट्ठे हैं नहीं, अलग है, सब एक डिजिट वाले ऑप्शन है। तो हम क्या करते हैं, ये जो दो डिजिट हैं इन दोनों का मीन यानी औसत निकाल देते हैं। तो इन दोनों को ऑड करा, कितने हैं ये दो, तो दो से डिवाइड करा, इसका मीन अर्थमेटिक आ गया, तो आ गया आपका बारह। तो बारह इज द राइट आंसर. कई बच्चे होते हैं कि सर देखो गलत क्वेश्चन दे दिया, मेरा तो मीडियन दस और चौदह निकला और ऑप्शन में तो आपने डाला नहीं। तो जब ऐसी सिचुएशन आई तो ये वाली थोड़ा सा थोड़ा और एक्स्ट्रा सॉल्व करना पड़ेगा, तो आप पहुंच जाओगे।
अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। एक क्लास इंटरवल इंटरवल्स में 10 से लेके 20, 20 से लेके 30 और 20 को हम किस इंटरवल में इंक्लूडेड करें, यानी कि एक वर्ग अंतराल है जो कि 10 से लेके 20 का है, 20 से लेके 30 का है, तो 20 को आप यानी 20 संख्या को आपको किस अंतराल में शामिल करना चाहिए। तो सपोज करते हैं कि आपने statistics सांख्यिकी में ये पढ़ा होगा कि आ, एक हम एग्जाम्पल से इसको समझते हैं कि समझते हैं जीरो से लेके पाँच रोल नंबर वाले, जीरो तो रोल नंबर कुछ नहीं किसी का नहीं होता, यानी एक से लेके पांच रोल नंबर के जो बच्चे होंगे वो उसको चॉकलेट मिलेगी, उसको क्या मिलेगी, चॉकलेट। और पांच से दस के तक के बच्चे को मिलेगी चाउमीन मिलेगी, ठीक है। तो एक से लेके पांच तक में और पांच से लेके दस में आप बोलोगे कि पांच वाले को आप इसके अंदर काउंट करोगे एक दो तीन चार पाँच, फिर यहाँ से काउंट करोगे पाँच छः सात आठ नौ दस। आप ये देखोगे एक दो तीन चार पाँच यहाँ पर भी आ रहा है, पाँच यहाँ पर भी आ रहा है, यानी पांच नंबर वाला जो पांच रोल नंबर है जिसका वो तो चॉकलेट भी खा जाएगा और चाउमीन भी खा जाएगा। हमारे पास तो सिर्फ या चॉकलेट मिलेगी या चाउमीन मिलेगी। तो हम क्या करते हैं जब statistics का बनाते हैं तो एक से लेके पाँच हम ये जो स्टार्टिंग हमने ली है उसको जरूर इंक्लूड करते हैं, और ये जो बाहर वाली जो संख्या है इसको हम सिर्फ लिखते हैं पर इंक्लूड नहीं करते हैं कि भाई लिखना है पर आप होंगे नहीं। इसी तरीके से इस वाले रोल नंबर में पाँच है शामिल लेकिन दस नहीं होगा। तो इसी तरीके से आप इंटरवल बनाते हो दस से बीस, तो दस है इसमें पर बीस नहीं है, यानी दस है, ग्यारह है, बारह है, उन्नीस है, लेकिन बीस नहीं है, बीस अगले वाले में है। इसी तरह बीस है, इक्कीस है, लेकिन उनतीस के बाद जो तीस है वो नहीं होगा। तो इसीलिए बीस को हम डालेंगे ऑप्शन बी में, बीस से लेके तीस के इंटरवल में। तो option B is the right answer. अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Find the maximum value if the range is 38 and the minimum value is 82। यानी आपको यहाँ पे क्या निकालना है, एक रेंज निकालना है। तो आपको अधिकतम मान यानी मैक्सिमम वैल्यू और जो उसकी न्यूनतम मान यानी मिनिमम वैल्यू बयासी दे रही है, तो आपको रेंज यानी उसकी सीमा निकालनी है। तो सपोज करते हैं कि रेंज होता क्या है कि एक आप सपोज करते हैं जंप लगाते हैं, ये आपका जीरो मीटर और आप जंप लगाते हैं पंद्रह मीटर तक, और पेड़ है आपका पांच मीटर आगे बीस मीटर पर।
तो आपकी पहुंच से पेड़ कितनी दूरी पर है? 20 मीटर की दूरी पर। आपने छलांग कितनी दूरी पर लगाई? 15 मीटर की दूरी पर, यानी आपकी रेंज कितनी हुई? 15, यानी इतनी आपकी कैपेसिटी है, आप 15 तक या 15 के भीतर 14, 13, 12 इतने अंदर तक आप छलांग लगा सकते हैं। ये आपकी कैपेसिटी यानी आपकी मैक्सिमम जो रेंज है, जो आपकी सीमा है, वो 15 है। ऐसे भी समझ लीजिए कि एक राजा है, तो राजा की जो बॉर्डर है, जो एक बाउंड्री है, वो मान लेते हैं 40 किलोमीटर के रेंज पर है। इसके बाद इसका क्षेत्र नहीं है, इसके बाद जाएगा तो दूसरा राजा इसको पकड़ लेगा, वो करने ही नहीं कुछ देगा इसको। तो इसका रेंज है 40 किलोमीटर तक ही इसका बोलबाला, इसका दबदबा चलेगा, इसी का ही सिक्का चलेगा, इसके बाद दूसरा सिक्का नहीं चलेगा, उसके बाद डॉलर वॉलर चलेंगे। तो इस रेंज होती है आपकी जो सबसे ही मैक्सिमम लिमिट, तो मैक्सिमम आपकी है 15 और मिनिमम है आपकी 0 यहाँ पर। तो क्वेश्चन के हिसाब से आपका बन जाएगा, रेंज है आपकी, यानी जो आपकी सीमा है वो आपकी मैक्सिमम वैल्यू और माइनस में आपकी मिनिमम वैल्यू हो जाएगी, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू यानी अधिकतम मान और मिनिमम वाली यानी न्यूनतम मान। तो मैक्सिमम वैल्यू आपकी कितनी है, क्वेश्चन में दे रखा है, नहीं क्वेश्चन में तो मैक्सिमम वैल्यू निकालना है, आपको रेंज दे रखी है 28 यानी सॉरी 38, तो आपको रेंज दे रखी है 38, मैक्सिमम वैल्यू आपको निकालनी है, मिनिमम वैल्यू आपको दे रखी है 82। तो कैसे निकालोगे, रेंज होता है आपका maximum value minus minimum value, तो रेंज है आपका 38, मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, इसको x मान लेते हैं, मिनिमम वैल्यू 82, तो 38 प्लस 82 कितना हो जाएगा आपके पास, आठ दो दस, आठ नौ, नौ तीन बारह, एक सौ बीस, यानी एक सौ बीस, one twenty is the right answer. अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। If each data in the observation is increased by 5 then the mean, यानी किसी परीक्षण में, यानी आपको कोई डाटा, कोई भी आप एक्टिविटी, कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हो विज्ञान का, साइंस का, तो आप डाटा इकट्ठा करते हो। जैसे कि आप एग्जाम्पल के तौर पे आप लिखते हो 1 2 3, तीन डाटा लेते हो। तो एक क्वेश्चन कह रहा है कि हर एक डाटा में अगर आप 5 संख्या बढ़ा दो तो सबसे पहले आप मीन कैसे निकालोगे? मीन है इन तीनों को ऐड कर दे तो कितने, 1 2 3, 3, तो आप ऐड करो 3 2 5 और 1 6, 6 में से 3, 6 को 3 से डिवाइड करोगे 2। अब ये कह रहा है कि हर एक डिजिट में अगर आप 5 5 बढ़ा देते हो, इसमें 5 ऐड कर देते हो, जोड़ देते हो, इसमें भी 5 जोड़ देते हो और 3 में भी 5, यानी 1 में 5 जोड़ देते हो, यानी आपकी जो भी आपने एक्सपेरिमेंट करके संख्या वैल्यूज निकाली है, सब में आप पाँच पाँच बढ़ा देते हो, तो आपका जो मीन निकलेगा आंसर उसमें भी पाँच बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, या सेम रहेगा, या पाँच घट जाएगा, या कुछ भी ऑप्शन नहीं है, वो आपको निकालना है। तो चेक कर लेते हैं यार, एक है, एक में आप पाँच बढ़ा दीजिए, दो को भी पाँच बढ़ा दीजिए और तीन में भी पाँच बढ़ा दीजिए, ठीक है। कितना हो जाएगा आपके पास, बढ़कर ये हो जाएगा छः हो जाएगा, ये आपके पास कितना हो जाएगा, आपके पास सात हो जाएगा, ये आपके पास हो जाएगा आठ। अब इस तीनों को ऐड कर लीजिए, six plus seven plus eight. अब इसका निकालते हैं मीन, डिवाइड बाय थ्री, तो आपके पास आठ छः कितने हो गए, चौदह, चौदह सात कितने हो गए, इक्कीस, और डिवाइड बाय थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री सेवन जा सेवन। तो पहले जब हमने ये आपका ओरिजिनल डाटा है वन टू थ्री, जब हम इसमें पाँच ऐड करा दिया था तो वन में पाँच ऐड करा था छः, टू में फाइव ऐड करा था यानी पाँच ऐड करा था सात, तीन में पाँच ऐड करा था यानी आठ। जब तीनों का हमने मीन निकाला, औसत निकाला तो आ गया सात, और यहाँ पर बिना पाँच ऐड आ रहे निकला था दो, तो कितना इंक्रीमेंट हुआ, यानी सात में से दो माइनस करोगे भाई पाँच। यार ये क्वेश्चन बात तो सही कह रहा है कि जब आप हर एक ऑब्जर्वेशन, हर एक आपकी जो भी परीक्षण है उसमें आप पाँच ऐड कर देते हो, यानी जो पाँच चार तीन जो भी संख्या ऐड करते हो तो मीन भी बढ़ जाता है। यहाँ से एक आइडिया मिल गया, इसका मतलब है इंक्रीज्ड बाय फाइव जो है सही आंसर है। ये काफ़ी लॉजिकली क्वेश्चन था, आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। अगला क्वेश्चन है find the mode of the following data, यानी इन आंकड़े हैं ये जो आपको दिया हुआ है डाटा, इसमें से ये आपको निकालना है कि इनका बहु बहुलक, यानी कि लक तो हो गया लक्की टाइप का, मतलब ये आपको मोड निकालना है। मोड क्या होता है, वो नंबर जो कि किसी भी डाटा में, किसी भी आपने जो एक्सपेरिमेंट कर रहे हो आपको डाटा वगैरह निकले हैं जो रिपीट होते हैं, यानी आपके पास मैक्सिमम नंबर ऑफ रिपीट, वो संख्या जो कि डाटा में सबसे ज़्यादा रिपीट होती है। तो आप ऑप्शन देखिए, एमसीक्यू का सबसे तरीका है, पहले ऑप्शन देखिए तो चौदह, इसमें चौदह ढूंढिए, चौदह कितनी बार है भाई, एक बार, ठीक है काट दीजिए, दूसरी बार ओके दो बार है, तीन बार ओके तीन बार है, चार बार यानी चार बार है। पंद्रह काउंट करिए, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, पंद्रह है पांच बार, इसका स्कोर रहा चार बार। सोलह काउंट करिए, सोलह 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 एक बार, सोलह भाई एक ही है, सत्रह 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 भी एक बार, यानी सबसे अमीर कौन हुआ, पंद्रह जो सबसे बार आ रहा है यानी पांच बार। Option B is the right answer.
अब हम बढ़ते हैं अपने अपने लास्ट क्वेश्चन की तरफ। ये हमारा अंतिम क्वेश्चन है, find the value of x. X का मान निकालिए और आपको जो औसत है उसका डाटा ये दिया हुआ है, यानी एक डाटा है और इसका ये पूरा और इसका जो औसत है वो सात दिया हुआ है, यानी अर्थमेटिक मीन सात दिया हुआ है। तो आपके पास जो डाटा है, जो भी आंकड़े हैं, सबको जमा करिए। चार प्लस पाँच प्लस छः प्लस सात प्लस आठ प्लस एक्स, ये ये आपके डाटाज है। तो आपके कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः। इसका अर्थमेटिक मीन आपका सात के बराबर है, तो ऐड करिए पाँच चार नौ, नौ छः पंद्रह, पंद्रह सात आपका कितना हो गया, पंद्रह सात हो गया बाईस, हाँ पंद्रह सात बाईस हो गया, और पंद्रह बाईस आठ कितना हो गया आपके पास, तीस। तो तीस प्लस एक्स, इसको इस साइड चला जाएगा फोर्टी टू, तो बयालीस में से तीस गए, कितने बचे, बारह। तो option D is the right answer. इसी के साथ हमारी ये वीडियो ख़त्म होती है, समाप्त होती है। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आई है। पसंद आई तो इस वीडियो को शेयर करें, अपने दोस्तों में बांटें, और ज्ञान का ज्ञान बांटने से कहते हैं ना बढ़ता है, तो इस ज्ञान को और बांटिए। और इसी तरीके से अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में है, उसमें आप संपर्क करें, लिखें जो भी आपका प्रश्न है, हम आपको उसका उत्तर अवश्य देंगे। और आपको कोई भी रिक्वेस्ट हो, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो बनानी है, वो भी आप कमेंट सेक्शन में डालिए। तो बने रहिए snow rise academy से, देखते रहिए, खुश रहिए। And I want see you in the next one. Take care.